हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अमन राजपूत और आज हम लोग 10th का मैथ्स का चैप्टर नंबर दो बहुपद अथवा तो बहुपदी कहा जाता है, आज उसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे और सीखेंगे। तो सबसे पहले आओ दोस्तों स्टार्ट करते हैं। हमें सबसे पहले इसमें क्या देखना है कि हमारा जो चैप्टर है बहुपद, इसे इंग्लिश में पॉलिनोमियल कहा जाता है। अब ये जो चैप्टर है बहुपद, इसे हम लोग प्रदर्शित किस तरह से करते हैं, तो सबसे पहले देखते हैं, क्योंकि बहुपद को पॉलिनोमियल यानी कि पहला वर्ड जिसका है पी, इसलिए इसे प्रमाणित प्रमाणित यानी कि प्रदर्शित किस तरह से किया जाता है, तो पी लिखा जाता है, क्योंकि ये इस पॉलिनोमियल का पहला वर्ड क्या है, पी, इसलिए प्रदर्शित किस तरह से करते हैं, पी। साथ ही इसमें ब्रैकेट में तुम्हें एक्स देखने को मिलेगा, पी ऑफ एक्स, जिसे पढ़ते क्या है, पी एक्स। अब ये यहाँ पर बात करें हम लोग पॉलिनोमियल का पी, ये तो हमें समझ में आ गया, परंतु ये एक्स क्या है, तो मैं ये एक्स की बात करूं तो ये एक्स एक चर है। क्या है, चर। अब ये चर क्या होता है, तो यहाँ पर हम लोग बात करते हैं कि किसी भी बहुपदी को प्रदर्शित करने के लिए यहाँ पर जो चर का यूज़ किया जाता है वो चर क्या हो सकता है। तो दोस्तों यहाँ पर हम लोग ए बी सी डी के अंदर हमारे अल्फ़ाबेटिकल के अंदर कोई भी वर्ड ले सकते हैं जो कि ब्रैकेट के अंदर लिखा हो, एक्स हो, वाई हो, जेड हो, यहाँ पर हम कुछ भी लिख सकते हैं। तो वो किसको रिप्रेजेंट करेगा, बहुपदी को अथवा तो बहुपद को। तो ये लिखने का तरीका है। मैं यहाँ पर पी ऑफ वाई भी लिख सकता हूँ, पी ऑफ जेड भी लिख सकता हूँ, पी ए भी लिख सकता हूँ, पी बी भी लिख सकता हूँ। ये पूरा का पूरा क्या कहलाता है, चर कहलाता है। अब हम लोग बात करते हैं बहुपदी को समझने के लिए कि बहु-, थोड़ा पहले बेसिक चीज़ सीखते हैं। तो बहुपदी की बात करें हम लोग, तो बहुपदी के अंदर सामान्यतः इसे तीन भागों में बांटा गया है। अगर हम लोग देखें तो सामान्यतः इसे तीन भागों में बांटा गया है, और वो तीनों भाग कौन-कौन से हैं। पहला है रैखिक बहुपदी, रैखिक। दूसरा है द्विघात बहुपदी और तीसरा है त्रिघात बहुपदी। तो सामान्यतः बहुपदी को समझने के लिए हमें इन तीनों चीजों को समझना पड़ेगा। पहला है रैखिक बहुपदी, दूसरा है द्विघात बहुपदी और तीसरा है त्रिघात बहुपदी। तो इन तीनों को एक एक करके सीखेंगे, उसके बाद हमें पूरा का पूरा बहुपदी अपने आप समझ में आने लगेगा। अब इसकी परिभाषा की बात करें, बहुपद है क्या, बहुपदी क्या होता है, तो देखो जिसमें क्या लिखा है, बहुपद, बहु यानी कि अधिक, ज्यादा, और पद यानी कि पद यानी कि चरण। तो एक से ज्यादा पद जिसमें हो वो क्या कहलाता है, बहुपदी। अब हम लोग बात करते हैं इसे सामान्यतः हमने किस कितने भागों में बांटा हुआ है, तीन, रैखिक, द्विघात और त्रिघात। रैखिक की बात करें तो रैखिक बहुपद अर्थात क्या, रैखिक जिसे हम लोग एकाकी भी कह सकते हैं अथवा तो एक घात, जिसमें क्या हो, एक घात। तो हम लोग तीनों को एक ही बार में समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हम लोग घात की बात करेंगे, और वो भी कौन सी, महत्तम घात, पहली चीज। फिर इनका प्रमाणित स्वरूप क्या है उसे समझेंगे। प्रमाणित स्वरूप समझना है, महत्तम घात को समझना है, तो ये दोनों चीज़ों को हम लोग बेसिकली सबसे पहले समझेंगे। तो महत्तम घात हम लोग कैसे जान सकते हैं कि रैखिक बहुपदी है, द्विघात बहुपदी है और त्रिघात बहुपदी है। तो रैखिक बहुपदी जो भी होगी उसमें महत्तम घात कितनी होगी, एक होगी। द्विघात के अंदर महत्तम घात दो होगी और त्रिघात में तीन होगी। इसी तरह से देखते समझते वापस से बेटा, महत्तम घात रैखिक बहुपदी में महत्तम घात कितनी होगी, एक। द्विघात में नाम में छुपा है द्वि यानी कि दो, त्रि यानी कि तीन, यानी कि महत्तम घात तीन हो तो त्रिघात, दो हो तो द्विघात और एक हो तो रैखिक बहुपदी के रूप में उसे जाना जाता है। अब हम लोग बात करें कि ये घात घात कह रहे हैं, ये घात क्या होता है। तो सबसे पहले हम लोग घात को समझने के लिए एक बेसिक यहाँ पर जानकारी प्राप्त करते हैं कि घात क्या होता है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर कुछ मैं एक इक्वेशन लिख रहा हूँ, सामान्य समीकरण लिख रहा हूँ। जैसे कि देखो बेटा, यहाँ पर मैंने लिखा पाँच की घात तीन, तो यहाँ पर ये जो ऊपर की तरफ लिखा हुआ है पाँच के ऊपर ये तीन, इसे हम लोग क्या कहते हैं, घात कहते हैं। क्या कहते हैं, घात। और ये जो पाँच है ये क्या कहलाता है, आधार कहलाता है। क्या कहलाता है, आधार। तो ये आधार है और ये जो तीन ऊपर लिखा हुआ है ये क्या कहलाता है, घात कहलाता है। क्या कहलाता है, घात अथवा तो घातांक कहलाता है। तो अब हम लोग समझेंगे, एक चीज समझ में आ गई। अगर यहाँ पर घात में कितना लिखा हो एक, महत्तम घात कितनी हो एक, तो समीकरण अथवा तो बहुपदी कौन सी, रैखिक। घात दो हो तो द्विघात, घात तीन हो तो त्रिघात। प्रमाणित स्वरूप लिखा किस तरीके से जाता है रैखिक बहुपदी को, द्विघात बहुपदी को और त्रिघात बहुपदी को। तो यहाँ पे मैं बात करता हूँ कि किसी भी बहुपदी को लिखने का तरीका क्या है, पी ऑफ एक्स, एक्स हमने क्या ले लिया यहाँ पर, चर ले लिया है। क्या ले लिया है, चर, यानी हमारा एक्स चर है। अर्थात कि यहाँ पर जो भी तुम समीकरण अथवा तो बहुपदी लिखोगे उसमें चर के रूप में बार बार क्या रहेगा, एक्स रहेगा। तो इसका सामान्य समीकरण प्रमाणित स्वरूप क्या होता है, ए एक्स प्लस बी। अब यहाँ पर बात करते हैं तो हम लोग महत्तम घात चेक करते हैं कितनी होनी चाहिए, एक। तो ये हमारा दिया गया समीकरण है, इसके अंदर चर क्या है, एक्स है। तो हमेशा घात किसकी चेक की जाती है, किसकी घात हमेशा चेक की जाती है, तो चर की। चर क्या है, एक्स। तो यहाँ पर एक्स कहाँ है, ये रहा। इस x की महत्तम घात कुछ नहीं लिखा हुआ है, जहां पर कुछ नहीं मतलब क्या होता है, एक होता है, इसलिए x की महत्तम घात कितनी है, एक है। इसलिए ये पूरा का पूरा बहुपदी कौन सा कहलाएगा, रैखिक बहुपदी कहलाएगी। कौन सी बहुपदी कहलाएगी, रैखिक। अब यहाँ पर बात करते हैं हम लोग द्विघात की। तो द्विघात के अंदर किस तरह से लिखा जाता है, x हमने वापस से चर लेके रखा है, तो ए एक्स की घात दो, plus b x plus c. तो देखिए यहाँ पर जैसा कि हमने लिख दिया है a x square plus b x plus c, यहाँ पर x हमारा क्या है, चर है, तो यहाँ पर भी x, अब यहाँ पर देखिए x हमारे पास दो जगह पर है, यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी है, परंतु हम लोग महत्तम घात को गिनेंगे। किसको गिनेंगे? महत्तम घात को। तो यहाँ पर देखिए x की यहाँ पर घात कुछ नहीं, मतलब कितनी है, एक है, परंतु यहाँ पर x की महत्तम घात कितनी है, दो है। तो हमें इन दोनों में से बड़ा कौन है, एक या दो, यानी कि दो। अर्थात कि हमें पूरे के पूरे समीकरण में, पूरे के पूरे बहुपदी में महत्तम घात को ध्यान से देखना है। तो महत्तम घात कितनी है, दो, इसलिए बहुपदी कौन सी कहलाएगी, द्विघात बहुपदी। इसी तरह से कौन सा है बेटा, त्रिघात। त्रिघात का प्रमाणित स्वरूप क्या होता है, ए एक्स की घात तीन प्लस बी एक्स का वर्ग plus c x plus d. तो ये हमारा त्रिघात का समीकरण हो गया। अब यहाँ पर हम लोग देखें x वापिस से हमारा क्या है, चर लेके रखा है हमने, तो यहाँ पर सब जगह तुम्हें जो भी समीकरण में दिखाई देगा क्या देखना है, x। x की क्या चेक करनी है, महत्तम घात। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों x की घात कितनी है, एक है, यहाँ पर दो है और यहाँ पर तीन है, तो महत्तम घात कितनी हुई, तीन, यानी कि इस वाले पद में महत्तम घात तीन है, इसलिए बहुपदी कौन सी, त्रिघात बहुपदी कहलाएगी। तो इतना अच्छा बेसिक बेटा, वापस से ध्यान से देखते हैं हम लोग क्या देखना है। सबसे पहले बहुपद, बहुपद को इंग्लिश में क्या कहा जाता है, पॉलिनोमियल। पॉलिनोमियल का पहला वर्ड पी है, इसे इसलिए प्रदर्शित किसके द्वारा किया जाता है, पी। साथ ही साथ में चर का यूज किया जाता है जिसकी सहायता से हम समीकरण को लिख सकें। तो यहाँ पर चर के रूप में हम कुछ भी ले सकते हैं अल्फाबेटिकल में, बट हमने क्या लिया हुआ है, एक्स। अब बात करते हैं बहुपद। बहुपद यानी क्या है, जिसमें एक से ज्यादा पद हो वो क्या कहलाता है, बहुपद। सामान्यतः इसे कितने भागों में बांटा गया है, तीन। रैखिक यानी कि एक घात बहुपदी, द्विघात यानी कि जिसमें दो घात हो, त्रिघात बहुपदी। कितने हैं टोटल, तीन। अब रैखिक बहुपदी को हम पहचानेंगे कैसे? किसी भी बहुपदी को पहचानने के लिए उसके चर की, चर मतलब जैसे कि हमने क्या लिया हुआ है, x, उसके चर की महत्तम घात को हमें ध्यान से सीखना है, देखना है। यदि किसी भी बहुपदी में उसके चर की यानी कि x की, y की या z की महत्तम घात कितनी हो, एक हो, तो वह बहुपदी रैखिक कहलाएगी। महत्तम घात दो हो तो वह द्विघात कहलाएगा। महत्तम घात तीन हो तो वह त्रिघात बहुपदी कहलाएगी। अब बात करते हैं इससे आगे की, हम इसे लिखेंगे किस तरह से, इसका प्रमाणित स्वरूप क्या है। तो प्रमाणित स्वरूप की बात करें तो रैखिक बहुपदी को p of x इसकी सहायता से प्रदर्शित करना है, प्रदर्शित कर दिया। क्या लिखते हैं, ए एक्स प्लस बी, यहाँ पर दो पद हैं।
ए एक्स प्लस बी। तो यहाँ पर देखिए हमारा x जो चर है उसकी महत्तम घात कितनी है, एक है, इसलिए ये कैसा है, एक घात अथवा तो रैखिक बहुपदी। यहाँ पर ये द्विघात के लिए हमने लिखा हुआ है समीकरण, इसमें हमारे चर की महत्तम घात कितनी है, दो, इसलिए ये द्विघात है। इसमें हमारे चर यानी x की महत्तम घात कितनी है, तीन है, इसलिए ये बहुपदी कौन सी है, त्रिघात बहुपदी। घात क्या होता है वो मैंने तुम्हें समझाया। यहाँ पर देखो बेटा, पाँच की घात हमने तीन लिखा हुआ है, क्या पढ़ेंगे, पाँच की घात तीन। जो ऊपर की तरफ लिखा हुआ होता है उसे घात कहते हैं, जो नीचे की तरफ ये नंबर पाँच लिखा हुआ है उसे क्या कहते हैं, आधार कहते हैं। तो घात हम लोग चेक कर रहे हैं, जैसे कि x के ऊपर लिखा हुआ है एक, x के ऊपर दो, x के ऊपर तीन, तो ये क्या है, घात है। और हमें क्या चेक करना है, घात ही तो चेक करना है। घात चेक करेंगे तो ए रैखिक, द्विघात और त्रिघात के बारे में आसानी से बता सकते हैं। तो ये था हमारा बेसिक। अब थोड़ा और बेसिक सीखते हैं इससे दोस्तों। तो थोड़ा और बेसिक के बारे में हम लोग सीखने जा रहे थे, वो क्या है कि यहाँ पर हमने अभी तीनों के तीनों समीकरण, तीनों के तीनों बहुपदियों को देखा, रैखिक, द्विघात और त्रिघात। उन बहुपदियों को लिखते हैं और उन्हें थोड़ा और समझते हैं। जैसे कि हम लोग सबसे पहले बात करेंगे रैखिक बहुपदी की। रैखिक बहुपदी, अब मैं जब भी बात करूंगा रैखिक बहुपदी की तो उसे किस तरह से लिखेंगे, तो सबसे पहले हम लोग ध्यान से देखते हैं रैखिक बहुपदी को। तो रैखिक बहुपदी अर्थात क्या हुआ, p of x। अब p of x बराबर हम लोग क्या लिखते थे, ए एक्स प्लस बी, ये हमने यहाँ पर लिख दिया रैखिक बहुपदी के लिए। अब हम लोग बात करते हैं कि इस रैखिक बहुपदी में ये अभी हमने देखा यहाँ पर x की महत्तम घात कितनी है, एक है। थोड़ा और समझते हैं। यहाँ पर क्या था हमारा, चर है, यहाँ पर भी x हम लोग क्या कहेंगे, इसे चर कहेंगे। परंतु अगर मैं बात करूं ये a क्या है, तो a इसके अंदर कहलाता है x, यानी जो कि हमारा चर है उसका सहगुणक। क्या कहलाता है, सहगुणक। ये a जो है ये कहलाता है x का सहगुणक, और ये जो b है जिसके अंदर चर ना हो उसे कहला, वो क्या कहलाता है, अचर पद। क्या कहलाता है, अचर पद। अचर कह सकते हो अथवा तो अचल भी कहा जाता है, अचल पद अथवा तो अचर पद। तो ध्यान से देखो, रैखिक बहुपदी जिसे हमने लिखा था पी एक्स, पी ऑफ एक्स बराबर ए एक्स प्लस बी, यहाँ पर x तो चर है, तो a क्या है, चर का सहगुणक है। क्या है, चर का सहगुणक, और b क्या है, अचर पद। अब ये अचल पद क्या होता है, तो बात करते हैं बेटा कि ये जो चर होता है यानी कि जो x है, जिस पद के अंदर x ना हो, अर्थात क्योंकि जो चर हम लोग चर के रूप में हमने क्या लिया है, x लिया, इसलिए हम लोग x को यहाँ पर ध्यान से देखेंगे।
तो यहाँ पर b के साथ x नहीं है, तो जहां पर x ना हो वो पूरा का पूरा पद क्या कहलाता है? अचल पद कहलाता है। क्या कहलाता है? अचल पद, जिसे इंग्लिश में कांस्टेंट टर्म भी कहा जाता है। तो ये था। अब x की तो हमेशा चर की महत्तम घात देखते हैं, चर की महत्तम घात एक है, इसलिए यह रैखिक बहुपदी है। क्लियर। सहगुणक क्या होता है? हमारे x के आगे कोई भी एक नंबर होगा उसे हम लोग क्या कहेंगे? X का सहगुणक। एक एग्जाम्पल से समझते हैं कि मान लो मैंने यहाँ पर लिखा है p of x बराबर पाँच एक्स प्लस छः, तो ये एक हमारा एक नॉर्मल सा एक समीकरण हो गया है। इस समीकरण के अंदर x क्या है? चर है, तो यहाँ पर भी x चर हो गया बेटा। पाँच क्या है? ये क्या है? X का सहगुणक। अगर तुमसे कोई पूछे कि इसमें चर, चर के रूप में कौन है? X है, तो तुम्हारे चर का सहगुणक यानी x का सहगुणक यानी उसके आगे रहा हुआ नंबर, तो x का सहगुणक कितना हुआ? पाँच हुआ। छः, छः क्या है? अचल अथवा तो अचर पद है। तो अचर पद की मैं बात करूं तो अचर पद यानी क्या? जिसके अंदर हमारा चर ना हो, तो चर के रूप में कौन है? X है। तो क्या छह के साथ x दिख रहा है यहाँ पर? नहीं, छह अकेला है, इसलिए छह क्या कहलाएगा? अचर पद अथवा तो अचल पद के रूप में जाना जाएगा। तो ये था रैखिक बहुपदी के बारे में। अब हम लोग सीखते हैं द्विघात बहुपदी के बारे में। दोस्तों तो जैसा हम लोग अभी हमने रैखिक बहुपदी के बारे में देखा, उसी तरह से अब हम लोग सीखेंगे द्विघात बहुपदी के बारे में। अब ये द्विघात बहुपदी अथवा तो बहुपद क्या होता है, तो इसे लिखते किस तरह से हैं, उधर ही से स्टार्ट करेंगे। P of x बराबर ए एक्स का वर्ग plus B x plus C. तो ये प्रमाणित स्वरूप किसका था? द्विघात बहुपदी का। तो अब यहाँ पर हम लोग बात करेंगे वापस से, हमने चर के रूप में क्या लिया हुआ है? X को। अब यहाँ पर ध्यान से देखें क्यों ये द्विघात है, क्योंकि हमारे चर यानी कि x की महत्तम घात कौन सी है? दो है, इसलिए बहुपदी कौन सी? द्विघात। अब यहाँ पर हम लोग क्या देखेंगे कि a क्या है, b क्या है और c क्या है, क्योंकि x तो क्या है हमारा चर है, परंतु क्या यहाँ पर ध्यान से देखिए x की घात कुछ दिख रही है, जहां कुछ नहीं दिखे वहां कितना होता है? एक होता है। तो यहाँ पर a क्या है, सबसे पहले हम लोग वो सीखते हैं। तो x a क्या है? सहगुणक है, किसका? तो यहाँ पर x अकेला नहीं है, x की महत्तम घात कितनी है? दो, जिसे हम लोग क्या पढ़ते हैं? X का वर्ग। अगर किसी की भी घात दो हो, किसी की भी घात कितनी हो? दो हो, तो उसे क्या पढ़ते हैं? वर्ग। क्या पढ़ा जाता है? वर्ग। जैसे यहाँ पर x की घात दो है तो इसे पढ़ेंगे x का वर्ग। तो यहाँ पर x स्क्वायर अथवा तो x का वर्ग यानी कि x की घात दो, x की घात दो का सहगुणक क्या है?
X की घात दो का सहगुणक क्या है? A है। क्या है? A। यानी कि यहाँ पर a सहगुणक तो है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ x का नहीं, किसका? X की घात दो का। इसी तरह से हम लोग b की बात करें तो b किसका सहगुणक है? X की घात एक का, यानी कि x लिखोगे तो भी चलेगा। तो x का सहगुणक, x का सहगुणक क्या है? B है। X का सहगुणक क्या है? B। और c, यहां पर देखिए c के अंदर क्या कहीं पर भी x लिखा हुआ है? नहीं लिखा हुआ है, तो ये पद क्या कहलाएगा? अचर पद अथवा तो अचल पद के रूप में जाना जाएगा। तो ये हुआ एक्स स्क्वायर का सहगुणक, x का सहगुणक यानी कि b, और लास्ट में जिसमें हमारे साथ हमारे पास सम, समीकरण में कोई भी चर ना हो यानी कि c अकेला है तो क्या कहलाएगा? अचर पद। क्या कहलाएगा? अचर पद। तो ये द्विघात बहुपदी हो गई। इसे भी एक एग्जाम्पल से हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। एग्जाम्पल मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ p of x बराबर छः एक्स का वर्ग माइनस पाँच एक्स प्लस तीन। कुछ भी हमने यहाँ पर एक समीकरण सामान्य रूप से ले लिया है जिसे हम लोग सिर्फ और सिर्फ समझने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर x तो हमारा क्या है? चर है। अगर मैं तुमसे पूछूं इस पूरे समीकरण में कि बेटा क्या क्या पूछ सकता हूं, देखो पहली चीज एक्स स्क्वायर का सहगुणक क्या है, पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन इसके अंदर ये बनता है कि x की घात एक यानी x का सहगुणक क्या है। और तीसरी चीज मैं तुमसे इसमें पूछ सकता हूं कि अचर पद क्या है। तो सबसे पहले दोस्तों जैसा कि हम जानते हैं महत्तम घात दो है, इसलिए इस बहुपदी कौन सी हुई? द्विघात। अब यहां पर मैंने एक समीकरण लिखा हुआ है जिसके अंदर मैंने तुमसे तीन क्वेश्चन पूछे हैं। क्या है पहला? एक्स स्क्वायर का सहगुणक। तो अभी मैंने तुम्हें बताया एक्स स्क्वायर का सहगुणक कौन होगा, उसके आगे रहा हुआ नंबर। तो यहाँ पर एक्स स्क्वायर ये रहा, इसके आगे रहा हुआ नंबर कौन है? छः है। तो एक्स स्क्वायर का सहगुणक क्या हो गया? छः हो गया, सिंपल। एक्स का सहगुणक तो एक्स के आगे रहा हुआ नंबर यानी कि पांच, लेकिन बेटा निशानी के साथ माइनस पांच है तो क्या लिखेंगे? माइनस पांच। अचर पद जिसके अंदर x हो ही ना, तो ऐसा पद कौन है? तीन। इसके अंदर x दिख रहा है? नहीं दिख रहा है, तो अचर पद क्या हो गया? तीन हो गया। तो ये था हमारा द्विघात बहुपदी के बारे में पूरा का पूरा जानकारी। अब हम लोग इससे आगे जो हमारा बेसिक था त्रिघात बहुपदी, उसके बारे में भी इसी तरह से जानकारी प्राप्त करते हैं। तो बेटा अब हम लोग सीखने जा रहे हैं त्रिघात बहुपदी, जो कि तीसरी बेसिक बहुपदी है, त्रिघात बहुपदी। अब ये त्रिघात बहुपदी को समझेंगे तो त्रिघात बहुपदी को समझने के लिए हम लोग सबसे पहले क्या लिखेंगे, हम इसका प्रमाणित स्वरूप। तो p of x प्रमाणित स्वरूप क्या था, महत्तम घात कितनी होनी चाहिए, तीन होनी चाहिए, किसकी, हमारे चर की। तो ए एक्स का घन यानी ए एक्स क्यूब plus b x का वर्ग यानी b x square plus c x plus d. तो ये प्रमाणित स्वरूप किसका था? त्रिघात बहुपदी का। क्यों ये त्रिघात बहुपदी है? क्योंकि यहाँ पर हमारा जो चर है x, यहाँ पर देखिए तो इसकी महत्तम घात कितनी है? तीन है, इसलिए ये क्या कहलाएगा? त्रिघात बहुपदी। वापस से इसे भी समझते हैं। X क्या है हमारा? चर है। A क्या है? तो a के बारे में बात करें तो a क्या है? X की घात तीन का सहगुणक है। क्या है? X की घात तीन, यानी कि x की घात कितनी है? तीन है, तो उसका सहगुणक यानी उसके आगे रहा कौन रहा हुआ है? A है। तो x cube का सहगुणक कौन हो गया? A हो गया। इसी तरह से हम लोग बात करते हैं b की, तो b क्या है? किसका सहगुणक है? X का वर्ग का। तो x की घात दो का सहगुणक कौन है? B है। कौन हुआ? B हुआ। C की बात करते हैं तो यहां पर c किसका सहगुणक है? X का। तो x का क्या है? ये सहगुणक है। अब हम लोग लास्ट में बात करते हैं d की। क्या देखो यहाँ पर d के अंदर कहीं पर भी x है, तो अभी हमने बात की थी जहां पर x ना हो किसी के साथ, वो अकेला का अकेला हो तो वो क्या कहलाता है? कौन सा पद कहलाता है? अचर पद कहलाता है। तो d क्या हुआ बेटा यहाँ पर? अचर पद के रूप में जाना जाएगा। तो ये था त्रिघात के अंदर, त्रिघात बहुपदी के अंदर क्या सीखा हमने कि यहाँ पर a सहगुणक तो है लेकिन किसका? X की घात तीन का। B सहगुणक तो है लेकिन किसका? X की घात दो का। यहाँ पर c सहगुणक है किसका? X का। और d जिसके अंदर x है ही नहीं वो क्या, कौन सा पद कहलाएगा? अचर पद। क्या कहलाएगा? अचर पद। इसे भी हम लोग एक एग्जाम्पल के द्वारा समझते हैं। इसका एग्जाम्पल क्या है? मान लो कि यहाँ पर हमने कोई भी संख्या ले ली है आठ एक्स की घात तीन प्लस चार एक्स का वर्ग प्लस तीन एक्स माइनस पाँच। यहाँ पर हमने कोई भी नंबर अपने मन से एक त्रिघात बहुपदी को फॉलो किया है। ए की जगह एक नंबर रख दिया है, बी की जगह एक नंबर रख दिया है, सी की जगह एक नंबर रख दिया है और डी की जगह एक नंबर रख दिया है, जिसे हम लोग अब समझेंगे। तो क्वेश्चन तुमसे क्या पूछा जा सकता है? पहले सबसे पहले ये बताइए कि दी गई बहुपदी कौन सी है, रैखिक, द्विघात या त्रिघात। तो हम लोग कैसे बताएंगे कि कौन सी बहुपदी है? तो यहाँ पर हमारा चल चेक करेंगे, क्या है चल? X है। तो x की महत्तम घात कितनी है? तीन। तो बहुपदी कौन सी हो गई भाई? त्रिघात बहुपदी हो गई। अब इसमें से क्वेश्चन क्या क्या आते हैं, तो देखो सबसे पहला क्वेश्चन इसके अंदर क्रिएट होता है कि x की घात तीन का सहगुणक क्या होगा, पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन, x की घात दो का सहगुणक क्या होगा। तीसरा, x का सहगुणक क्या होगा। और लास्ट है हमारा क्वेश्चन जो बनेगा इसमें, अचर पद क्या है। तो ये चार चीजें हमसे पूछी जाएंगी। पहला, बहुपदी कौन सी है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, हमारा जो चर है यानी कि x, उसकी महत्तम घात चेक करेंगे, तीन है तो त्रिघात हो गया। बाकी के क्वेश्चन ये रहे। X की घात तीन का सहगुणक क्या होगा, तो x की घात तीन ये रही, उसका सहगुणक यानी उसके आगे रहा हुआ नंबर यानी कि क्या हो गया, आठ है, तो x की घात तीन का सहगुणक क्या हुआ, आठ हो गया। अब x की घात दो का सहगुणक, तो x की घात दो ये रहा, उसका सहगुणक कितना है, चार। X का सहगुणक, तो x ये रहा, उसका सहगुणक उसके आगे रहा हुआ नंबर यानी कि तीन हो गया। और अचर पद जिसमें x हो ही ना, ऐसा पद कौन है, लास्ट में रहा हुआ पांच, लेकिन निशानी क्या है उसकी, माइनस, तो माइनस के साथ लिखेंगे माइनस पांच। तो ये था त्रिघात बहुपदी, बहुत ही आसान था दोस्तों। करना क्या था, सिर्फ और सिर्फ हमें सहगुणक देखने हैं। कैसे देखेंगे, हमें उसका प्रमाणित स्वरूप याद होना चाहिए, क्योंकि ए तो सहगुणक होंगे ही, बी भी सहगुणक होगा, सी अचल पद भी हो सकता है। पता कैसे चलेगा, उसके लिए हमारे हमें क्या याद होना चाहिए, उस बहुपदी का प्रमाणित स्वरूप, जिसकी सहायता से हम लोग आसानी से सहगुणक बता सकते हैं कि कौन किसका सहगुणक है और अचल पद अथवा तो अचर पद कौन सा है। अब इस चैप्टर में कुछ बेसिक जानकारी जो कि आने वाली है उसे हम लोग पढ़ लेते हैं। जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में बताया था, यहाँ पर एक स्वरूप लिख रहा हूँ मैं बेटा, ए की घात बी लिख रहा हूँ। इसे पढ़ेंगे क्या, पढ़ के इसे क्या पढ़ेंगे हम लोग, ए की घात बी, ए की घात क्या है, बी है। यहाँ पर ए, ए क्या है, आधार है, और बी क्या है, घात है। क्लियर। तो अभी हम लोग बार बार कह रहे थे x की घात तीन, एक्स स्क्वायर, वो क्या होता है, तो वो यहाँ से समझेंगे। मान लो हम लोग यहाँ पर एक नंबर लेते हैं, मैंने a बराबर ले लिया है तीन और b बराबर मैंने ले लिया है दो। तो अब इसे लिखूंगा किस तरह से बेटा, तीन की घात दो, क्या पढ़ेंगे इसे, तीन की घात दो, क्या पढ़ेंगे, तीन की घात दो। तो यहाँ पर अगर मैं तुमसे पूछूं आधार क्या है, तो आधार क्या है बेटा, ये नीचे वाला नंबर यानी कि तीन, घात क्या है जो ऊपर है, और इसमें घात क्या है बेटा, दो। तो तीन की घात दो, आधार तीन है, घात दो है। साथ ही साथ में एक और चीज पढ़ेंगे, जिस किसी की भी घात कितनी हो, दो हो, तो उसे क्या पढ़ा जाता है, वर्ग। तो यहाँ पर एक और चीज पढ़ेंगे, क्या है वो, तीन का वर्ग। क्या पढ़ेंगे, तीन का वर्ग, और जिसे अंग्रेजी में यानी कि इंग्लिश में पढ़ा जाता है थ्री स्क्वायर।
क्या पढ़ते हैं? थ्री स्क्वायर, यानी कि स्क्वायर मीन्स यहाँ पर क्या कंसीडर किया जाता है? वर्ग। तो थ्री स्क्वायर यानी तीन का वर्ग। तो पढ़ेंगे क्या? वर्ग, तीन का वर्ग। लेकिन वर्ग कब पढ़ेंगे? जब महत्तम घात कितनी हो? दो हो। और इसके अंदर एक और चीज हम लोग यहाँ पर ऐड करते हैं, वो क्या है कि मान लो इस बार ए के रूप में मैंने कोई भी नंबर तीन ही रखा है और बी इक्वल टू भी क्या ले लिया? तीन ले लिया बेटा। तो अब इसे लिखेंगे किस तरीके से हम लोग? तो यहाँ पर देखो तीन की घात तीन, तो अब इसे पढ़ेंगे क्या? तीन की घात, तीन की घात कितनी है? ऊपर की तरफ देखिए तीन है, तो तीन की घात तीन। दूसरा तरीका क्या है इसे पढ़ने का, और हम लोग क्या पढ़ सकते हैं? अगर महत्तम घात कितनी हो? तीन हो, तो उसे क्या पढ़ा जाता है? घन। क्या पढ़ा जाता है? घन। तो इसे क्या पढ़ सकते हैं? तीन का घन। क्या पढ़ेंगे? तीन का घन, क्योंकि महत्तम घात तीन हो तो पढ़ेंगे क्या? उसे घन के रूप में जाना जाता है। महत्तम घात दो हो तो उसे वर्ग के रूप में जाना जाता है। अंग्रेजी में तीन घात को कहते हैं क्यूब, तो इसे क्या पढ़ेंगे? थ्री क्यूब। क्या पढ़ेंगे? थ्री क्यूब। थ्री क्यूब मतलब तीन की घात तीन। क्लियर? तो ये बेटा घातों को समझने का तरीका कि घात दो कहाँ पे होती है उसे क्या पढ़ेंगे, तीन क्या होती है तो उसके लिए क्या पढ़ेंगे, इस तरह से बेटा हमें पढ़ना है। तो दोस्तों ये था आज के चैप्टर का बेसिक जानकारी। आने वाले दिनों में हम लोग नए इसके आगे के बारे में, इस चैप्टर में रहे हुए चीज़ों के बारे में सीखेंगे।